Hi guys, welcome to my channel triple seven tarot with Ruhi. तो गाइस आज हम Pick a Card reading करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है, क्या वो अपना लव एक्सप्रेस करेंगे, क्या वो अपनी फीलिंग्स बताएंगे आपको कि वो आपसे प्यार करते हैं, और उनके कुछ मैसेजेस भी देख लेंगे हम लोग। तो मैंने आपके सामने टू पाइल्स रखी हैं। पाइल नंबर वन ये है, देखिए ये रेड क्रिस्टल रिंग है, ये ये वाली रेड रिंग, ये आपको देख लीजिए, आपको अच्छी लग रही है तो आप इसे चुन लीजिए। और ये है हमारा दूसरा पाइल, पाइल नंबर टू, देखिए। अब गाइज आप इन दोनों में से कोई एक पाइल को चुन लीजिए, मैं साथ में दिखा देती हूँ आपको। जो आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है उसे आप चुन लीजिए, और दोनों में से कोई एक पाइल चुनिए और फिर हम आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। तो I hope आपने चुन लिया होगा पाइल। तो चलिए फिर हम पाइल वन की रीडिंग करते हैं। पाइल वन में क्या है, उनके पार्टनर उनसे अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करेंगे कि नहीं, देखते हैं। तो पाइल वन ये रहा और पाइल टू ये रहा। तो मैं पाइल टू को अब साइड कर दे रही हूँ, इसको हम उस वक्त देखेंगे रीडिंग करते समय। तो पाइल वन, जिन्होंने ये पाइल वन चुना है, रेड रिंग, क्रिस्टल रिंग, उनकी रीडिंग हम अब करते हैं। तो आपके लिए ये कार्ड्स मैं देख लेती हूँ, अब उसके बाद हम मैसेज देख लेंगे उनके तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है, वो क्या कहना चाहते हैं आपसे। तो चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कार्ड आपके लिए कौन-कौन से आए हैं। पहला कार्ड है स्ट्रेंथ, दूसरा कार्ड है हमारे पास ace of cups, very good card, पहले ही आ गया। Ace of swords, ace ace के, ओहो, फोर ऑफ वैंड्स और है सिक्स ऑफ वैंड्स। तो आपके पार्टनर एयर साइन हो सकते हैं, वाटर साइन हो सकते हैं, और, अ, मुझे यहाँ लग रहा है एयर साइन भी हो सकते हैं। तो आपके पार्टनर की पहले हम करंट फीलिंग की, Current situation की बात कर लेते हैं। तो उनकी करंट फीलिंग की बात करें तो वो काफ़ी आपको अट्रैक्टिव, आप उनको काफ़ी अट्रैक्टिव लगती हैं, काफ़ी अट्रैक्शन फील करते हैं वो आपको लेकर। आपके प्रति कभी, अ, लगता, अ, उनको लगता होगा कि आपके तरफ वो खींचे चले आ रहे हों, या आपको लगता होगा आप दोनों में काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग रही होगी, दोनों एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट करते होंगे।
और किसी चीज़ को कंट्रोल करना, आप जानती हैं किसको कैसे कंट्रोल करना है, उनको ऐसा लगता है आपके बारे में। और अगर सच सही सही मैं बताऊं तो अगर आपसे वो नो कांटेक्ट में थे या आप दोनों में बस अभी शुरुआत ही हुई हो और आप चाहते ही हो, चाहते हो कि आपके पार्टनर आपसे आपको प्रपोज़ करें, तो डेफिनेटली आपको प्रपोज़ करेंगे। देखिए ये सब कप्स आया है, न्यू लव, न्यू बिगनिंग, नए तरीके से शुरुआत। अगर वो आपको छोड़ करके चले गए थे तो वो अब वापस आएंगे, या फिर नया लव है तो आपको आपके पार्टनर अपनी फीलिंग एक्सप्रेस नहीं कर रहे थे तो वो आपको अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करेंगे, आपको बताएंगे कि वो क्या फील करते हैं आपके लिए। और मुझे दिख रहा है वो आपको शादी के लिए भी प्रपोज कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए तो मुझे सीधे दिख रहा है उनकी शादी वो ट्विन फ्लेम जर्नी में हो सकते हैं। पहले अगर छोड़ करके चले गए हों और अब वापस आना चाहते हैं, वो हो सकता है आप लोग अलग-अलग स्टेट में रहते हो, कंट्री में रहते हो, तो वो आपके पास वापस आना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, अपने रिलेशनशिप को बैलेंस करना चाहते हैं, बैलेंस के साथ लेकर के चलना चाहते हैं, आपको समझना चाहते हैं, नए तरीके से नई शुरुआत करना चाहते हैं, फैमिली चाहते हैं आपके साथ। यहाँ देखिए एक मेल और एक फीमेल है और ये शादी का कार्ड है, इलेवन, ये शादी का कार्ड है। तो मुझे तो बहुतों के लिए लग रहा है कि उनको सीधे शादी के लिए ही उनके पार्टनर प्रपोज कर देंगे। अगर चले भी गए थे तो वो शादी के लिए ही प्रपोज करेंगे, मुझे बहुत लग रहा है। और जिनका न्यू लव भी है उनके लिए भी मुझे लग रहा है कि वो उन्हें प्रपोज कर देंगे सीधे शादी के लिए। अगर शादी के लिए नहीं भी करे तो उन्हें तो ये I love you ज़रूर बोलेंगे वो। न्यू न्यू मुझे पूरे ही न्यू दिखाई दे रहे हैं और बहुत ही अच्छी बिगनिंग, बहुत ही डीप अंडरस्टैंडिंग रहेगी आप दोनों के बीच में। या आप दोनों पहले से रिलेशनशिप में हैं तो बहुत ही अच्छे से एक दूसरे को समझते होंगे, जानते होंगे किसकी क्या पसंद है, किसकी क्या पसंद नहीं है, वो सब आपको पता होगा। दोनों एक दूसरे की खुशियों का ख्याल रखते होंगे अगर पहले से जानते हो तो, और नहीं जानते हो तो रखेंगे। दोनों एक दूसरे का ध्यान रखेंगे, एक बैलेंस बना करके अपने रिलेशनशिप में चलना चाहेंगे। इक्वल गिव एंड टेक होगा आप दोनों के बीच में।
काफ़ी खूबसूरत आपको तो मानते ही हैं, मैंने पहले ही बता दिया। स्ट्रेंथ काफ़ी हिम्मत वाली भी मानती हैं वो आपको। नई तरीके से नई शुरुआत करने की सोच रहे हैं वो। वो आएँगे, बहुत जल्द आने वाले हैं वो। अब मुझे लगता है कि सिक्स वीक्स में आ जाएँगे। सिक्स डेज़ भी हो सकते हैं किसी किसी के लिए भी। फोर वीक्स में आ सकते हैं। या किसी किसी के लिए तो मुझे वन वीक ही लग रहा है। बहुत स्ट्रांगली मुझे वन वीक लग रहा है। वन मंथ मैक्सिमम तो चलिए मैं अब हम देख लेते हैं उनकी, मैं इससे देख लेती हूँ। रोमांस ऑरिकल से एक बार देख लेते हैं। क्या है? Next action क्या है? उनका Next action लेने की सोच रहे हैं तो क्या? तो देख लेते हैं हम इससे, रोमांस ऑरिकल से देख लेते हैं क्या होगा उनका Next move, क्या हुआ था आप लोगों के बीच में अगर अलग हुए थे तो। देख लेते हैं क्या है रोमांस ऑरिकल से क्या निकलता है आपके लिए, कैसी एनर्जीज निकलती हैं, मैं देख लेती हूँ। बहुत जल्द आना चाहते हैं वो, बहुत रोमांटिक भी हैं, जल्द से जल्द एक्शन लेना चाहते हैं। चलिए, शायद मुझे लगता है कि आप बहुत दिनों से वेट भी कर रहे थे उनके प्रपोजल का, काफ़ी वेट हो रहा था। हम्म, तो चलिए हम देख लेते हैं हमारे पास पहला क्या आया है। Let go of control issue. अगर कोई कंट्रोल इशू था उस तो उसको let go कीजिए, अभी ज़रूरत है, वरना आ, क्या है ना कि कंट्रोल इशू को हम लोग करेंगे तो हमारी सिचुएशन भी तो बदलेगी ना। बहुत अच्छे से हर चीज़ को बदला जा सकता है अगर हम पॉजिटिव थिंकिंग रखें तो, पॉजिटिव सोचे तो। तो चलिए हम देख लेते हैं डिसेप्शन। अगर कोई डिसेप्शन था आप लोगों के बीच में तो अब वो ख़त्म होगा। या हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए उनके पार्टनर्स जो हैं वो उनका रियल फेस ना हो, मास्क लगा के मतलब फ्रेंड जैसे रहे हो या फिर आ, कुछ और गलत तरीके से कुछ उनको कहना चाहा, ले, लेकिन वो सिर्फ आपको परख रहे थे, कुछ ऐसा मुझे लग रहा है।
स्लीपर रखने के लिए ऐसा कुछ हुआ होगा आप लोगों के बीच, कोई डिसेप्शन था जो अब ख़त्म होने वाला है। देखिए ट्रस्ट इशू, मैंने पहले भी कहा कि आप पे वो ट्रस्ट करेंगे, पहले अगर ट्रस्ट नहीं कर रहे थे तो अब, अब, अब वो आप पे ट्रस्ट करेंगे। अगला है पास्ट लाइफ रिलेशनशिप। हो सकता है आप लोगों के बीच पास्ट लाइफ रिलेशनशिप हो, आप लोग पास्ट में भी एक दूसरे के साथ हो। तो मैंने एक यहाँ पे भी कार्ड बताया था कि आप दोनों ट्विन, ट्विन फ्लेम हो सकते हैं या सोलमेट हो सकते हैं। तो यहाँ टू कार्ड्स आए हैं हमारे पास, हम देख लेते हैं इनको। पहला कार्ड है it is safe you to love, open your heart to give and receive the biggest energy of all. कीजिए। पैशन, कुछ लोगों के पार्टनर तो मुझे काफ़ी पैशनेट लग रहे हैं उनके लिए। तो अब उनके हम मैसेजेस देख लेते हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं वो आपको। आपके पार्टनर की तरफ से क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। लव ऑफर करेंगे, अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करेंगे, वो बताएंगे आपको क्या फील कर रहे हैं, या अलग थे तो बताएंगे वो आपको, आएंगे आपके पास जल्द। अब हम उनके मैसेजेस देख लेते हैं। पहला मैसेज है, ये एक सॉन्ग है जो आपको वो डेडिकेट कर रहा है, प्यार मांगा है तुम्ही से। हम्म। प्यार मांगा है तुम्ही से, ना इनकार करो। अगला है I love you, बोल दिया, आ गया आपका मैसेज, देखिए new love offer, I love you. अपनी फीलिंग बता दी उन्होंने आपको। आपको आते ही वो बोलेंगे, पहले प्रपोज करेंगे उसके बाद शादी करेंगे वो आपसे। हम्म, कितने अच्छे मैसेज आए हैं। मैं फिर भी तुमको चाहूँगा, मैं फिर भी तुमको चाहूँगा, इस चाहत में मर जाऊँगा, मैं फिर भी तुमको चाहूँगा। एक्चुअली मुझे गाना याद नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने गा दिया आप लोगों के लिए, क्योंकि उनके तरफ से आपके लिए डेडिकेटेड है ये गाना। सो, अगला मैसेज है you are the love of my life. आप उनके जीवन के लिए उनका प्यार हो, उनके जीवन भर का प्यार हो आप। सो नेक्स्ट हम देख लेते हैं तुम ही हो, ये भी एक सॉन्ग ही है। और लास्ट मैसेज हम देख लेते हैं आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए। एक लास्ट ये आया है, हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना।
सो गाइस ये रहे आपके मैसेजेस। सो पाइल वन जिन्होंने भी चूज़ किया था आ, उनके पार्टनर के मैसेजेस उनके लिए ये रहे। और हमारा आज का जो टॉपिक था कि क्या वो अपना लव एक्सप्रेस करेंगे आपसे, अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करेंगे कि नहीं करेंगे, तो आंसर आप लोग को मिल गया होगा अब कि हाँ वो करेंगे। आ, थोड़ा वेट कीजिए, एक महीना, एक सप्ताह, दो सप्ताह वेट कीजिए, वो आपको ज़रूर मैसेज करेंगे, कॉल करेंगे, आपके पास आएंगे, दूर रहते हैं तो, और आपसे अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करेंगे। सो पाइल वन ये रही आपकी रीडिंग। अगर आप, आपके साथ मेरी ये रीडिंग रेजोनेट करती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ गाइस, अगर आप personal reading लेना चाहते हैं तो मेरा डिस्प्ले पे नंबर चल रहा होगा, उस पर आप अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। सो थैंक you guys, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Thank you, thank you so much, bye. So hello pile two, जिन्होंने ये रिंग चूज़ किया था पाइल टू, उनकी रीडिंग हम करते हैं, देखते हैं उनके पार्टनर उनसे अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करेंगे या नहीं, बताएंगे कि नहीं अपनी फीलिंग क्या फील करते हैं वो आपके लिए। तो मैंने इसको साइड कर देती हूँ। अब देखते हैं आपके कार्ड्स क्या हैं आपके लिए। पहला कार्ड है जस्टिस, पहले ही जस्टिस। दूसरा कार्ड है एस ऑफ पेंटिकल्स, इसके बाद है टू ऑफ कप्स। वाह, डेफिनेटली वो आपके पास आएंगे। अब तो मुझे पता चल गया एकदम, पहले कार्ड ही जस्टिस का आया। और उसके बाद देखिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, और उसके बाद है पेज ऑफ स्वॉर्ड्स। तो पहले तो मैं बता दूं आपके आज जो हमारा आज का हमारा जो टॉपिक है, क्या वो अपनी फीलिंग आपसे एक्सप्रेस करेंगे, तो डेफिनेटली आपने ये टू ऑफ कप्स देखा होगा, तभी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ऑफ़र तो मिलेगा आपको, <laughs> वो आपको लव ऑफर करने आएंगे और जल्द ही आएंगे। तो मैं बता दूं कि आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या Unki feelings हैं। तो मैं बता दूं कि हो सकता है कि आपके पार्टनर या आप काफ़ी अच्छी पोजीशन पे हो, आ, दोनों में से किसी को या दोनों को ही आ, न्याय पसंद होगा, आ, कोई अन्याय कोई पसंद नहीं करता होगा, दोनों में से कोई एक या दोनों ही वैसे ही होंगे। या अगर आपके साथ आ, आपके पार्टनर लीडर हो सकते हैं या आप हो सकती हैं, आप डॉक्टर हो सकती हैं, इंजीनियर हो सकती हैं, मैनेजमेंट का कोई कोर्स किया हो उसमें हो सकती हैं, और बिजनेसमैन, काफ़ी अच्छी बिजनेसमैन भी हो सकती हैं आप या आपके पार्टनर।
तो काफ़ी अच्छा, बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं। अगर पहले आ, आप पहले वो कोई क्लियरिटी नहीं दे रहे थे अपने रिलेशनशिप को लेकर के, तो अब वो क्लियर हैं अपने थॉट के साथ, फीलिंग के साथ। पहले हाइड भी कर रहे थे, तो अब वो आपको एक्सप्रेस करेंगे, बताएंगे क्या फील है, क्या फील करते हैं आपके लिए वो। डेफिनेटली मेरे पास सारे ही कार्ड्स वैसे ही आए हैं। आप दोनों में पहले बैलेंस भी नहीं रहा होगा तो अब बैलेंस आएगा। इक्वल गिव एंड टेक करना चाहते हैं अब वो आपके साथ। और अगर कोई आ, सिंगल देख रहे हैं और किसी का इंतज़ार है उनको कि आ, जैसे फ्रेंड्स होते हैं तो क्या होता है कि फ्रेंड्स में भी ऐसा हो जाता है कि हम उनसे लव करने लगते हैं लेकिन हम बताते नहीं हैं कि पहले हम सोचते हैं कि पहले वो शुरुआत करें फिर हम बताएंगे। तो हो सकता है उन लोगों के लिए कि उनको भी प्रपोज़ल मिल जाए, मिलेगा। टू ऑफ कप आया है हमारे पास। दोनों ही एक दूसरे से प्रेम करते हैं, दोनों सोलमेट हो सकते हैं, ट्विन फ्लेम हो सकते हैं आप दोनों। अपने रिलेशनशिप को बैलेंस, पहले बैलेंस नहीं था तो अब बैलेंस चाहते हैं वो, इक्वल गिव एंड टेक चाहते हैं। अगर वो अपने तरफ से पूरा एफर्ट नहीं डाल रहे थे रिलेशनशिप में तो अब वो डालेंगे। तो इक्वल गिव एंड टेक करने का उनका है। और काफ़ी लॉयल्टी मुझे दिख रही है आप दोनों के बीच। लॉयल होंगे दोनों एक दूसरे के साथ। नेक्स्ट स्टेप पे अपनी रिलेशनशिप को वो ले जाना चाहते हैं। और आपको भी काफ़ी वेट था इसी चीज़ का, आप भी काफ़ी वेट कर रहे थे या कर रही थी कि कब वो आए और आपसे वो बातें करें इस बारे में। तो मुझे कुछ लोगों के लिए लग रहा है कि एज डिफरेंस भी होगा। आ, हो सकता है कि वो आपसे छोटे हों या आपसे बड़े हों, आप हो सकती हैं या हो सकते हैं। थोड़ा सा मुझे एज डिफरेंस लग रहा है। हो सकता है आप दोनों थोड़े डिस्टेंस पे भी रहते हो। मुझे डिस्टेंस भी दिखाई दे रही है, ट्रैवल भी दिखाई दे रहा है। हो सकता है डिस्टेंस पे रहते हो तो ट्रैवल करके आपके पास आएँ, आपसे फीलिंग अपनी शेयर करें। और अगर मैं बात करूं, काफ़ी आपके पार्टनर मुझे दयालु किस्म के लग रहे हैं, किसी को हेल्प करने से पीछे नहीं हटते होंगे या आप नहीं हटती होंगी, ऐसा सोच है उनका आपके बारे में, उनकी फीलिंग ऐसी है, इसलिए वो शायद इम्प्रेस हो गए होंगे आपसे और अपने साथ, आपके साथ अपनी लाइफ स्पेंड करना चाहते होंगे।
इसलिए आपको वो अपने कप्स देना चाहते हैं, अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करना चाहते हैं। ये शादी का भी कार्ड है, शादी भी हो सकती है आप दोनों की बहुत जल्द। थोड़े से ईगो प्रॉब्लम भी मुझे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कोई ना, आ, सब सही हो जाएगा। तो हम इस रोमांस ओरिकल से देख लेते हैं क्या है और आपके लिए। तो रोमांस ओरिकल से क्या कार्ड्स निकलते हैं आपके लिए देख लेते हैं। पहला कार्ड है let go of control issue. काफ़ी कंट्रोलिंग भी मुझे लग रहे हैं आपके पार्टनर, या आप हो सकती हैं जो उनको ना पसंद आ रही हो और जिस वजह से आप दोनों अलग भी हुए हो। मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करने से पहले ही वो चले गए, ऐसा भी है, हो सकता है जिस कारण से। अगला है children, you are love love life is begin affected by children. हो सकता है कि आप लोगों के बच्चे भी हों या अपने बच्चे चाहते हो वो आपसे। बच्चों की वजह से हो सकता है कुछ लोगों के लिए मुझे दिखाई दे रहा है कि जिनसे आप डील कर रहे हैं वो शादीशुदा भी हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे बस ऐसा लग रहा है, सबके लिए मैं नहीं बोल रही हूँ, कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा फील हो रहा है, इसीलिए तो ये कार्ड आया चिल्ड्रन का। काफ़ी कार्ड्स गिर रहे हैं, इसमें से एक कार्ड ले लेती हूँ। It is safe you to love कीजिए। ये देखिए वेरी सून, जल्द ही वो आपको प्रपोज करेंगे। देखिए प्रपोजल का कार्ड आ गया है, मैसेज आपके लिए वेरी सून, बहुत जल्द, बहुत जल्द आ रहे हैं वो आपके लिए, आपके पास, आपसे मिलने, अपना लव एक्सप्रेस करने, आपको लव ऑफर करने बहुत जल्द आ रहे हैं वो। एक और देख लेते हैं, पैशन। आपके लिए काफ़ी पैशनेट भी हो सकते हैं, काफ़ी रोमांटिक हो सकते हैं आपके लिए, आपके पार्टनर काफ़ी रोमांटिक फील करते होंगे आपके पास। आप जब भी आपको देखते होंगे एक अलग ही होता होगा उनका। सो, अब उनके हम मैसेजेस देख लेते हैं, क्या कहना चाहते हैं वो आपसे, क्या मैसेज देना चाहते हैं वो आपको। सो, पहला मैसेज है, ये पिछले वालों में भी आया था, प्यार मांगा है तुम्ही से, ना इनकार करो। ये सॉन्ग डेडिकेट करना चाहते हैं वो आपका।
और मैसेजेस देख लेते हैं ये। I miss you वो आपको याद कर रहे हैं। बहुत बहुत मिस कर रहे हैं वो आपको। और क्या है मैसेज? I need space. हो सकता है आप दोनों में कोई कन्फ्लिक्ट हुई हो छोटी मोटी और उसके लिए उन्हें जगह चाहिए या फिर अभी वो और सोचना चाहते हैं कैसे आ, कैसे वो आपको प्रपोज़ करे कैसे आपके पास आए और क्या करे जिससे आप खुश हों। हो सकता है कुछ ऐसा उनका सोचना हो। तो हम देख लेते हैं अगला कार्ड क्या है, अगला मैसेज क्या देना चाहते हैं वो आपके लिए। देखिए ये कार्ड दो बार आया लेकिन मैंने नहीं लिया था। देखिए I love you अभी बता दिया उन्होंने I love you. देखिए कितने अच्छे मैसेज आए हैं देखिए आपके लिए, उन्होंने बता दिया आपको। आप क्या इंतज़ार कर रहे हैं? मैसेज तो आ गया आपका उनके लिए। देखिए मैं फिर भी तुमको चाहूँगा, अगला सॉन्ग वो आपको डेडिकेट कर रहे हैं। सो, एक लास्ट हम देख लेते हैं उनका मैसेज क्या है, उसके बाद हम अपनी रीडिंग को ख़त्म करेंगे। तो अगला मैसेज है, देखिए, you are great mother to our children and I have you more for it. हो सकता है आप शादीशुदा भी हो, जैसा कि मैंने बताया पहले ही कि हो सकता है कि आ, आप या आपके पार्टनर शादीशुदा हो और आपसे शादी करने के बाद, आपको प्रपोज़ करने के बाद, शादी करने के बाद वो एक अच्छी आपसे एक्सपेक्टेशन रखते हो कि आप एक अच्छी मदर बन सकती हैं उनके बच्चों के लिए। उनके बच्चे भी अगर होंगे, देखिए यहाँ कार्ड आया है बच्चों के लिए, तो उनके बच्चे भी होंगे तो आप उन्हें संभाल सकती हैं या संभाल सकते हैं। तो उनका मैसेज ये है आपके लिए। सो पाइल नंबर टू, जिन्होंने ये रिंग चूज़ किया था, उनकी रीडिंग ये रही। अगर आपके साथ मेरी ये रीडिंग रेजोनेट करती है तो प्लीज़ गाइज मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी वीडियो आपको टाइम पे मिलती रहे। So thank you guys, thank you. और हाँ, अगर आपको एक पर्सनल रीडिंग की ज़रूरत है तो आप मुझसे पर्सनल रीडिंग भी ले सकते हैं। नीचे डिस्प्ले पे मेरा नंबर, व्हाट्सअप नंबर चल रहा होगा, वहाँ से आप अपनी बुकिंग बुक करा सकते हैं। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।